हेलो दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारे सौंदर्य को अगर आगे बढ़ाता है वो है बाल, और वही बाल अगर झड़ना स्टार्ट हो जाता है तो हम लोग का टेंशन बहुत बढ़ जाती है। चलिए आज की इस वीडियो में आपका 100% बाल झड़ना और Dandruff प्रॉब्लम चलिए इस होम रेमेडी को अप्लाई करने के लिए हम प्रोसेस बताते हैं। पहले हम लिए हैं नारियल का ऑयल और कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता आपको सभी जगह अवेलेबल है, और ब्लैक पेपर पाउडर और छोटा सा ओनियन। कड़ी पत्ता हम लोग के बाल के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर खाली पेट दो ठो कड़ी पत्ता को चबा के खा लेंगे तो आपका बाल झड़ना 100% बंद हो जाएगा। तो चलिए इसको हम लोग पहले ग्राइंडिंग करेंगे। इसके लिए देखिए हम कड़ी पत्ता को धो के लिए हैं और प्याज को बड़े-बड़े पीसेस में काट के लिए हैं। इसको हम करेंगे ग्राइंडिंग। देखिए ग्राइंड हो चुका है और इसको हम स्ट्रेनर की हेल्प से जूस इसका जो है उसको निकाल देंगे। इस होम रेमेडी को हम लोग हफ्ता में दो बार अपनी बालों पे अप्लाई करना है और इसको फ्रेश यूज़ करना है। हम लोग को इसको एक बार बना के स्टोर करके नहीं रखना है। तो देखिए इसका जूस ऑलरेडी निकल गया है। इसको बालों के रूट पे लगाना है, जहाँ पे बालों का जड़ है उस जगह पे हम लोग को अप्लाई करना है। इस जूस के अंदर हम मिलाएंगे दो pinch black pepper powder. Black pepper हम लोग की बालों के लिए बहुत अच्छा है। इसकी अंदर जो तीखापन है वो हमारे Dandruff को 100% हटाने की हेल्प करेगा। और इसको हम लोग अच्छे से मिला देते हैं। हम अच्छे से मिला दिए हैं। अभी इसमें ऐड करेंगे कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल हम लोग की बालों के लिए बहुत अच्छा है। आप कोई भी ब्रांड का, कोई भी कंपनी का कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और इसको कोकोनट ऑयल के साथ इस जूस को अच्छे से मिला देंगे। उसके बाद इसको हम लोग अपने बाल पे अप्लाई करेंगे। चलिए इसको अप्लाई करने का प्रोसेस बताते हैं। एक रुई की हेल्प से हम अपने बालों की जड़ पे इसको अप्लाई करेंगे। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, एक रुई को डुबा डुबा के हम बालों की जड़ पे इसको लगा रहे हैं। उससे पहले आप मेरे चैनल पर अगर नए आए हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उसके पास जो छोटा सा बेल आइकन है उसको प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए।
इसको अप्लाई करके हम लोग को एक घंटा बाल ऐसे ही छोड़ देना है। एक घंटा बाद कोई भी हर्बल शैम्पू से हम लोग को बाल को धो देना है। ये होम रेमेडी आप घर पे दो बार अप्लाई कर सकते हैं और जब बाल सूख जाए तभी कंघी कीजिए। ये वीडियो आपको कैसे लगा आपका अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। Bye bye.